अगर आपने 31 मार्च 2023 से पहले Zerodha के डीमेट अकाउंट में Nominee को ऐड नहीं किया तो उस कंडीशन में आपका जो Zerodha का डीमेट अकाउंट होगा वो डॉर्मेट हो जाएगा, या फिर आप अपनी भाषा में बोल सकते हैं कि वो बंद हो जाएगा, आप उसको यूज नहीं कर पाएंगे। अगर आपके वहां पे स्टॉक्स रखे हैं तो वो सेफ है, लेकिन आप उनको बेच नहीं पाएंगे, और अगर आपका इंडियन रुपीज है वो भी आप विड्रॉल नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आप इस समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो सेबी की जो नई गाइडलाइंस आई है उसको आपको फॉलो करना है। तो आज के इस वीडियो के माध्यम से स्टेप बाय स्टेप डिटेल में जानेंगे आप किस प्रकार से Zerodha में काइट मोबाइल एप्लीकेशन को यूज करके Nominee को ऐड करेंगे, Nominee क्या होती है, Nominee कैसे काम करती है, Nominee क्यों जरूरी है, और Nominee को ऐड करते समय आपको कितना percentage जो आपका इन्वेस्टमेंट है उसका शेयर देना है। तो सबसे पहला स्टेप है आपको Zerodha के काइट मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है अपने मोबाइल में। मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, या फिर अगर आपके पास आईफोन है तो आप ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, या फिर अगर आपके पास एंड्रॉइड है तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड होने के बाद में आपको ओपन पे क्लिक करना है। ओपन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे हो सकता है कि ये आपसे परमिशन मांगे नोटिफिकेशन के लिए, सो आप इसको अलाउ भी कर सकते हैं, अलाउ ना भी करें, आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद में यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेंगे, Login to kite वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपसे आपका यूजर आईडी एंड पासवर्ड पूछा जाएगा। सो जो भी आपका यूजर आईडी है वो आपको डालना है, जो भी आपका पासवर्ड है वो डालना है। उसके बाद में लॉगिन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपने जिस प्रकार की भी सिक्योरिटी सेटअप कर रखी है उस सिक्योरिटी के अनुसार आपको यहाँ पे जो ओटीपी है वो प्रोवाइड करवाना है। अगर आपने एसएमएस सिक्योरिटी अनेबल कर रखी है तो एसएमएस आएगा आपके सिम पे। अगर आपने टू एफ ए अनेबल कर रखा है तो गूगल ऑथेंटिकेटर का आपको जो कोड है वो यहाँ पे डालना है। जैसे आप अपना जो भी कोड है सिक्योरिटी का वो डालेंगे, ऑटोमेटिक वेरीफाई कर लेगा। लॉगिन जैसे ही आप कर लेंगे फर्स्ट लुक कुछ ऐसा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। नीचे आपको काफी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे आपको यूजर आईडी का एक लोगो देखने के लिए मिलेगा, जस्ट यहाँ क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में कुछ इस प्रकार का पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको काफी सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। आपको यहाँ पे प्रोफाइल का एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पे आपका email ID, mobile number, phone number, demat account number, just इसके नीचे लिखा होगा मैनेज अकाउंट, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, आप जिस भी प्रकार का मोबाइल फोन यूज करते हैं उसके अनुसार जो ब्राउजर होगा उस पर रिडायरेक्ट आपको कर दिया जाएगा, या फिर आपको ब्राउजर सेलेक्ट करने के लिए भी बोला जा सकता है। सो आपको जो नेक्स्ट पेज पे भेजा जाएगा वो होगा कंसोल का पेज, एंड आपको यहाँ पे कुछ अगेन आपकी बेसिक डिटेल दिखाई देगी। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मार्क का, यहाँ पे जस्ट आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको काफी सारे यहाँ पे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पे एक नॉमिनीज का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा, जस्ट यहाँ क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नॉमिनीज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे Nominee ऐड करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे जैसे कि मैंने फिलहाल एक भी Nominee ऐड नहीं कर रखी है, इसलिए मुझे यहाँ पे Nominee नहीं दिखाई दे रही है। यहाँ पे ऐड नॉमिनीज का एक ऑप्शन मिलेगा, जस्ट यहाँ क्लिक करेंगे। अब Nominee को ऐड करें उससे पहले कुछ बेसिक बातें हैं वो आपको समझनी है। Nominee आप अपने फैमिली मेंबर्स को बना सकते हैं, आप अपने दोस्त को बना सकते हैं, या परिवार में किसी भी सदस्य को बना सकते हैं जिसपे आपको भरोसा है कि मेरे पैसे का मेरे बाद में कौन मालिक होना चाहिए या फिर किसको मिलना चाहिए। लेकिन ये भी तो हो सकता है कि आपको तो आपके परिवार में सभी सदस्य अच्छे लगते हैं, लेकिन बाद में आपको लगता है कि मेरे पैसे बहुत ज्यादा है, बाद में ये लोग लड़ाई झगड़ा ना करें। मैं ऐसा करता हूँ कि मेरा जो इन्वेस्टमेंट है ना, इसका शेयर सब में डिवाइड कर देता हूँ। फॉर एग्जाम्पल कि आपने हजार रुपए स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट किए हैं और आप दस फैमिली मेंबर को अपना जो इन्वेस्टमेंट है उसका हिस्सा देना चाहते हैं, तो आप दस Nominee ऐड करेंगे और दस दस परसेंट जो स्टेक है वो देंगे, तो सबको सौ सौ रुपए का जो इन्वेस्टमेंट होगा आपका वो मिल जाएगा। सो बेसिक सी बात है, आप इसी प्रकार से मान लीजिए दो लोगों को देना चाहते हैं तो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट जो शेयर है वो आप देंगे। बट अगेन आप Nominee जिनको भी बना रहे हैं उन पे आपको भरोसा होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आप किसी को भी Nominee बना दें। सो सबसे पहले यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा Nominee का फर्स्ट नेम। तो Nominee का जो पहला नाम है, जैसे मेरा नाम रिंकू सैनी है, सो रिंकू मेरा पहला नाम है, सो Nominee का जो भी पहला नाम है वो डालेंगे। अगर Nominee का कुछ मिडिल नेम भी है फॉर एग्जाम्पल, तो फर्स्ट नेम में ही आप डालेंगे। जैसे मेरा नाम रिंकू कुमार सैनी है, सो रिंकू कुमार मैं फर्स्ट नेम में लिख दूंगा और लास्ट नेम में मैं सैनी लिख दूंगा। उसके बाद में जो Nominee का ईमेल आईडी है वो लिख देंगे। अब मान लीजिए आप अपनी माँ का यहाँ पे नाम लिख रहे हैं या पापा का नाम लिख रहे हैं और फॉर एग्जाम्पल कि उनके पास ईमेल आईडी नहीं है, तो आप एक नया ईमेल आईडी बना सकते हैं। उसके बाद में Nominee का आपको मोबाइल नंबर प्रोवाइड करवाना है। अब अगर आपके पास यहाँ पे भी मोबाइल नंबर नहीं है तो आपको यहाँ पे एक मोबाइल नंबर की जरूरत पड़ेगी। आप यहाँ पे अगर आपके पास दो मोबाइल नंबर है तो आप खुद का भी प्रोवाइड करवा सकते हैं, लेकिन अगर पॉसिबल हो तो Nominee का जो मोबाइल नंबर है वो आप प्रोवाइड करवाएं। उसके बाद में उनकी जो एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ है लीगल डॉक्यूमेंट में वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवानी है। उसके बाद में यहाँ पे आपको एड्रेस डालना है, अगर बिल्डिंग नंबर है तो वो डालना है। उसके बाद में आपका जो एरिया है, विलेज है, सिटी है, वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे पिन कोड प्रोवाइड करवाना है। उसके बाद में दी Nominee is my, यानी कि जो Nominee है वो आपकी क्या लगती है या लगते हैं, सो आपको यहाँ पे क्लिक करना है सेलेक्ट relationship पे, यानी कि आपका क्या रिश्ता है उनके साथ में। सो यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। सो आपकी कंडीशन में आप जिनको भी Nominee बनाना चाहते हैं पहली बार, क्योंकि आप मल्टीपल Nominee बना सकते हैं, सो आप जिनको भी Nominee बना रहे हैं उनका संबंध आपके साथ क्या है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। उसके बाद में percentage ऑफ शेयर, मैं यहाँ पे जो मेरी माँ है उसको हंड्रेड परसेंट स्टेक देना चाहता हूँ, यानी कि जितना भी मेरा इन्वेस्टमेंट है उसका पूरा हंड्रेड परसेंट उनके ही पास जाए। उसके बाद में आपको जो Nominee का आईडी प्रूफ है वो यहाँ पे आपको प्रोवाइड करवाना है। सो आपको यहाँ पे पीडीएफ या जेपीजी या पीएनजी फाइल में ही जो फॉर्मेट है वो अपलोड करना है। इसके अलावा यहाँ पे भी नीचे लिखा हुआ मिल जाएगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आप आईडी के लिए यहाँ पे सबमिट कर सकते हैं, जैसे कि पैन कार्ड है, पासपोर्ट है, आधार कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, वोटर आईडी है एंड डेट ऑफ बर्थ का जो सर्टिफिकेट होता है वो भी आप अपलोड कर सकते हैं। सो मैंने यहाँ पे Nominee की जितनी भी डिटेल मुझे सबमिट करनी चाहिए थी वो सभी डिटेल सबमिट कर दी है।
उसके बाद मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। उसके बाद में आपको एक नेक्स्ट पेज पे भेजा जाएगा जहां पे आपको ई साइन करना होगा, बट हो सकता है कि आपको ना भेजा जाए, आपको एक पॉपअप आए जिसमें अलाउ करने का ऑप्शन आएगा, तो आपको अलाउ कर लेना है। जैसे ही आप अलाउ करेंगे उसके बाद में आपको नेक्स्ट पेज पे भेजा जाएगा। यहाँ पे आपको प्रोसीड टू ई साइन पे क्लिक करना है। यहाँ पे एक आपको फॉर्म दिखाई देता है, इसमें जो Nominee की डिटेल है वो आपको दिखाई देंगी कि Nominee का क्या name है, उसके बाद में आपके साथ उनका क्या रिश्ता है, कितना आप जो आपका इन्वेस्टमेंट है उसका शेयर दे रहे हैं, बेसिक डिटेल है। उसके बाद में ई साइन नाउ पे आप नीचे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको एनएसडीएल की वेबसाइट पे भेजा जाएगा। यहाँ पे आपको ऑथराइज करना है, जिसके लिए आपको टिक मार्क करना है एंड जो भी आपका आधार कार्ड नंबर है खुद का वो आपको यहाँ पे डालना है एंड सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपने जो भी आधार कार्ड नंबर डाले हैं और जिसके साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर आपको ओटीपी भेजा जाएगा। जो भी ओटीपी आपको मिलता है एंटर ओटीपी वाले ऑप्शन में डालेंगे। उसके बाद में वेरीफाई ओटीपी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद में आपको थोड़ा वेट करना होगा, आपका जो ई साइन है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। अब जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे मेरा जो ई साइन है वो कंप्लीट हो चुका है। इसने मुझे वापस से बैक कर दिया और यहाँ पे लिखा आ रहा है कि मेरी जो Nominee की डिटेल है वो सबमिट हो चुकी है। अब जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे कि रिक्वेस्ट में मुझे दिखा रहा है कैटेगरी में कि Nominee ऐड करने की रिक्वेस्ट की गई है, स्टेटस मेरा अभी प्रोसेसिंग है एंड यहाँ पे जो भी टाइम है वो मुझे दिखा रहा है कि लास्ट अपडेट कब हुआ था। अगर इस Nominee को ऐड करने में कोई भी एरर आता है, फॉर एग्जाम्पल डिटेल मैंने गलत प्रोवाइड करवाई है या फिर मैंने प्रूफ अच्छे से प्रोवाइड नहीं करवाया है, सो हो सकता है कि मुझे यहाँ पे एरर आए और वापस से मुझे जो Nominee है उनकी डिटेल प्रोवाइड करवानी पड़े। अगर आपको कोई भी समस्या आती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप Zerodha के बारे में और अधिक सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग के बारे में या कुछ भी, तो Zerodha की प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।